नमस्कार दोस्तों, Bihar public service commission BPSC की सबसे बड़ी भर्ती परीक्षा, टीचर भर्ती परीक्षा टीआरई वन का प्रक्रिया जो है लगभग समाप्त हो चुका है, कुछ ही प्रक्रियाएं बाकी है। इसी के अंतराल में देखिए अब नया नोटिस भी जारी कर दिया गया है, यानी टीआरई 2 का फेज टू का यहाँ पे घोषणा कर दिया गया है ऑनलाइन डेट का। तो नोटिस आप यहाँ से देख पाएंगे, ठीक है। तो नोटिस में क्या-क्या दिया गया है ये भी देखेंगे, और बाकी जैसे सीटें कितनी हैं, कहाँ कितनी सीटें हैं, ठीक है, ये सब जानकारी वगैरह जो है हम लोग डेट के साथ-साथ एप्लीकेशन फीस वगैरह की उम्र कितना होना चाहिए सब कुछ देखने वाले हैं। तो बने रहिएगा अंत तक, और चैनल को अगर अभी तक आपने Subscribe नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से Subscribe कर लीजिएगा। पहले नोटिस को हम लोग देख लेते हैं कि यहाँ पे क्या-क्या दिया गया है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे सत्ताईस दस दो हज़ार तेईस को इंपॉर्टेंट नोटिस जारी की गई है, requirement of a school teacher second phase, ठीक है, second phase for class six to eight, class nine to ten और class eleven to twelve and teacher headmaster requirement. तो यहाँ पे देखिए एक चीज़ और जोड़ा गया है कि हेडमास्टर की भी वैकेंसी निकाली गई है, लेकिन कहाँ? तो यहाँ पे बताया गया है कि BC and EBC welfare department के अंतर्गत जो स्कूल चलाए जा रहे हैं, कन्या विद्यालय या आवासीय विद्यालय जो चलाए जा रहे हैं बीसी ईबीसी के डिपार्टमेंट के अंतर्गत, तो वो, वो सब जो विद्यालय है उसमें हेडमास्टर की भर्ती होनी है और प्राइमरी टीचर की भी भर्ती होनी है। तो वह सभी का एक साथ वैकेंसी जो है निकाला जा रहा है। तो online application process is expected to begin in between तीन ग्यारह दो हज़ार तेईस से लेकर चौदह ग्यारह दो हज़ार तेईस तक। अगर आप इसको डाउनलोड करते हैं तो देखिए नोटिस यहाँ पे जारी कर दी गई है। नोटिस में साफ-साफ बताया गया है कि देखिए द्वितीय अध्यापक नियुक्ति एवं पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अंतर्गत शिक्षक प्रधानाध्यापक प्रतियोगिता परीक्षा से संबंधित अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि मध्य विद्यालय वर्ग छः से आठ और माध्यमिक विद्यालय नौ से दस एवं उच्च माध्यमिक विद्यालय ग्यारह से बारह तथा पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अंतर्गत प्रारंभिक शिक्षक प्रशिक्षित, ठीक है, जो पहले चलाया जा रहा है ये सब स्कूल अति पिछड़ा और पिछड़ा वर्ग कल्याण वर्ग विभाग के अंतर्गत आवासीय विद्यालय, उसमें शिक्षक की भी भर्ती होनी है। तो उसका अलग से देखिए यहाँ पे दिया गया है कि प्रशिक्षित माध्यमिक शिक्षक, स्नातक प्रशिक्षित एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक स्नातकोत्तर यानी पीजी वाले प्रधानाध्यापक से संबंधित ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया दिनांक तीन ग्यारह दो हज़ार तेईस से चौदह ग्यारह दो हज़ार तेईस तक संभावित है। उक्त परीक्षा का आयोजन दिनांक सात बारह दो हज़ार तेईस से लेकर दस बारह दो हज़ार तेईस तक संभावित है। तो इसमें ये बताया गया कि बीसी ईबीसी वाले को तो जोड़ दिया गया। इसी प्रकार से बिहार में कस्तूरबा विद्यालय भी चल रहे हैं, उसमें भी टीचर की कमी है। तो सरकार को ये भी चाहिए था कि कम से कम कस्तूरबा विद्यालय वाला भी जोड़ देता तो लोगों को सुविधा हो जाती। फिलहाल जो दिया है सो दिया है। तो सात सात बारह दो हज़ार तेईस से दस बारह दो हज़ार तेईस तक संभावित परीक्षा तिथि भी जारी कर दी गई है और ये डेट जो दिया गया है तीन ग्यारह दो हज़ार तेईस से चौदह ग्यारह दो हज़ार तेईस, इसमें पर ऑनलाइन आवेदन करने की संभावित तिथि बताई गई है। तो इस तिथियों में जो है बदलाव हो सकता है और निश्चित रूप से बदलाव होगा, क्योंकि इतना कम समय दिया गया है, देख सकते हैं तीन ग्यारह से लेकर चौदह ग्यारह तक, तो बहुत कम समय दिया गया है, तो ये डेट तो निश्चित रूप से चेंज होगा। फिलहाल हम लोग ये नोटिस के माध्यम से तो कम से कम ये तो पता चल गया कि बहुत जो है नवंबर में आप फॉर्म भर पाएंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं और इसकी विस्तृत जानकारी। विस्तृत जानकारी आपको कहाँ देखने को मिल जाएगी, तो रोजगार बिहार डॉट कॉम पे आ जाए। रोजगार बिहार डॉट कॉम पे आपको सारी विस्तृत जानकारी, सीटों की संख्या से लेकर एज वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाएगा। तो बिहार शिक्षक भर्ती हेतु विज्ञापन जारी कर दिया गया है। कुल पदों की संख्या उनहत्तर हजार छह सौ बानवे दी गई है। हालांकि ये सीटों की संख्या जो है और बढ़ेगी, यानी लगभग एक लाख बीस हजार हो सकती है, लेकिन फिलहाल जो शुरुआत में आएगी उम्मीद की जा सकती है कि उनहत्तर हज़ार छः सौ बानवे है। फिर बीच बाच बीच में जो है अभी जो सीटें खाली रह गई हैं टी आर ई वन वाला, तो फिर वो ऐड होगा, तो लगभग एक लाख बीस हज़ार के आसपास पहुंच जाएगा। ठीक है, तो जिसमें कक्षा से छः से आठ के लिए इकतीस हज़ार नौ सौ बेरासी ये सब सीटें जो है बिल्कुल क्लियर करके यहाँ पे बताई गई है। जो उनहत्तर हज़ार छः सौ बानवे सीटें हैं इसकी घोषणा कर दी गई है, लिस्ट भी आ चुका है और बाकी जो सीटें आएंगी उसका बाद में आपको बताया जाएगा। ठीक है, तो छः से आठ के लिए इकतीस हज़ार नौ सौ बेरासी सीटें क्लियर कर दी गई हैं और कक्षा नौ से दस के लिए अठारह हज़ार आठ सौ अस्सी और कक्षा ग्यारह बारह के लिए अठारह हज़ार आठ सौ तीस पद शामिल है। कक्षा एक से पाँच का अभी विज्ञापन जारी नहीं किया जाएगा, इसका जब तक अब फाइनल नहीं होगा तब तक अभी कुछ नहीं कहा जा सकता है। विस्तृत जानकारी आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे सीटों की संख्या टोटल देख पाएंगे। सैलरी आपको कितनी मिलेगी, देखिए वन टू फाइव का जानते ही हैं, नाइन टू टेन का जानते हैं, इलेवन ट्वेल्व का जानते हैं। अगर सिक्स टू एट का जानना है तो देखिए यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार प्लस अन्य भत्ते आपको और प्लस नया पेंशन मिलने वाला है। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। तो ये मूल वेतन है और बाकी जो आपका डी ए टी एफ जो मिलता है वो सब जोड़ जाड़ के उनचास हज़ार के आसपास, अड़तालीस हज़ार के आसपास पहुंच जाता है। तो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस में कोई बदलाव देखने को शायद ना मिले, क्योंकि जो एप्लीकेशन फ़ीस टी आर ई वन में रखा गया था वही टी आर ई टू में भी रखा जाएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सीट एप्लीकेशन फ़ीस जो है general E W S, B C E B C male candidate के लिए सात सौ पचास रुपये होंगे, वहीं फीमेल के लिए दो सौ रुपये होंगे। S C S T P H male female दोनों के लिए दो सौ रुपये होंगे और अदर स्टेट कैंडिडेट जो होंगे उनको सात सौ पचास रुपये लगेंगे। जो कैंडिडेट आधार नंबर नहीं डालेंगे फॉर्म में उसको दो सौ रुपये एक्स्ट्रा देना होगा, यानी जो भी इसमें फॉर्म का एप्लीकेशन फीस है।
मान लिया जाए देखिए यहाँ पे एस सी एस टी का 200 है, तो यहाँ पे अगर आधार नंबर अगर फॉर्म में नहीं देंगे तो आपको 400 रुपये देने होंगे। तो यही यहाँ पे बताया गया है कि अगर आधार नंबर फॉर्म में नहीं डालेंगे तो 200 रुपये एक्स्ट्रा देना होगा। आगे बढ़ते हैं तो उम्र कितना होना चाहिए, तो उम्र जो है संभावित रूप से कहा जा सकता है कि 1 अगस्त 2023 को 6 टू 8 के लिए 20 से 37 साल, हालांकि इसमें हो सकता है चेंजिंग हो जाए, 18 भी हो सकता है। तो यहाँ पे जनरल ईडब्ल्यूएस मेल के लिए 20 से 37 साल, जनरल ईडब्ल्यूएस फीमेल के लिए 20 से 40 साल और BC EBC male female के लिए 20 से 40 साल और SC ST male female के लिए 20 से 42 साल तक उम्र रहने वाली है। 9 10 का जो पिछले बार था वही रहेगा और 11 12 का जो पिछले बार था टी आर ई वन में वही सेम टू सेम रहने वाला है। आगे बढ़े तो यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आप देखेंगे 6 टू 8 के लिए यहाँ पे ten plus two plus D El Ed या डी एड या सी टेट या बी टेट होना चाहिए, या फिर आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए और बी एड साथ में सी टेट या डी एल एड या सी टेट बी टेट या फिर बी एड की यहाँ पे देख सकते हैं बी एड है, और या फिर ग्रेजुएशन के साथ डी एल एड या बी एड या फिर सी टेट या यहाँ पे बी टेट भी दिया गया है। तो इनमें से कुछ भी है तो आप आवेदन कर पाएंगे। 9 10 में कोई बदलाव नहीं देखने को मिलेगा और 11 12 में कोई बदलाव नहीं रहेगा, तो जो पहले था वही यहाँ पे दिया गया है। आगे बढ़ते हैं तो सिलेबस वगैरह जो है 6 टू 8 का अभी नहीं जारी किया गया है, जैसा ही जारी किया जाएगा यहाँ पे आपको एग्जाम पैटर्न के बारे में जानकारी पूरी दे दी जाएगी। और आप 9 10 की बात करें जो आपका माध्यमिक शिक्षक है उसका पहले से जो दिया गया था वही रहेगा और इसमें कोई बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। तो आकर आप लोग रोजगार बिहार डॉट कॉम पे पूरी जानकारी देख सकते हैं, सीटों की संख्या और जो सिलेबस पीडीएफ जारी किया गया था तो 1 से लेकर 12 का आप यहाँ पे देख सकते हैं। 6 टू 8 का कमिंग सून है, जैसा ही आएगा यहाँ पे आप डाउनलोड कर पाएंगे। अप्लाई ऑनलाइन एक्टिवेट अभी नहीं हुआ है, 3 तारीख को हो सकता है एक्टिवेट हो जाए, तो एक्टिवेट होने के बाद यहाँ से आप डायरेक्ट ऑनलाइन कर पाएंगे। ठीक है, शॉर्ट नोटिस भी जो अभी मैंने आपको नोटिस दिखाया वो आप यहाँ से डाउनलोड कर कर देख सकते हैं। और डिस्ट्रिक्ट वाइज सीट, ठीक है, 6 टू 8 का अगर आप डिस्ट्रिक्ट वाइज सीट देखना चाहते हैं तो यहाँ से डाउनलोड करके देख सकते हैं। नाइन टू नाइन से 10 का भी देख सकते हैं, 11 12 का लिस्ट 1 लिस्ट 2 भी आप देख सकते हैं सीटों की संख्या। तो उम्मीद करता हूँ सारी जानकारी आप लोगों को मिल चुकी होगी। देखिए अखबार में जो दिया गया था कि शिक्षक नियुक्ति दूसरे चरण में 1,20,000 रिक्तियां आएंगी, तो ये फिलहाल अभी तो नहीं आएगा। देखिए यहाँ पे जो है 70,000 के लगभग पहले आएगा, उसके बाद जो है उसमें जोड़ी जाएगी और सीटों की संख्या तो लगभग जो है 1,20,000 हो जाएगा। फिलहाल जो है 69,600 जो कुछ दिखाया गया था, देखिए यहाँ पे 69,692 क्लियर हो चुका है, तो इसी का जो है नवंबर में जारी किया जाएगा, उसके बाद ऐड होगा। तो जैसे ही विस्तृत जानकारी और मिलती है आपको मिल जाएगा रोजगार बिहार डॉट कॉम पे देखने को, तो रेगुलर विजिट करते रहें। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।